चलिए एक खेल खेलते हैं। खेल का नाम है बिंगो। अब तक आपने गुणा चार्ट भरना और पहाड़े बोलना सीख लिया है। आइए इसी पर आधारित एक खेल खेलते हैं। यह खेल दो से दस खिलाड़ियों द्वारा खेला जा सकता है। इस खेल को खेलने के लिए आपको इन चीजों की जरूरत होगी। एक भरा हुआ गुणा चार्ट, सौ चिट्स के दो सेट, दो मध्यम आकार के बैग या बक्से, जिनमें से एक को डील बैग और दूसरे को बिंगो बैग कहा जाएगा। चिट्स बनाने के लिए क्या करना होगा? कागज के सौ छोटे-छोटे टुकड़ों के दो सेट काटें और टुकड़ों पर गुणा चार्ट की सभी संख्याएं लिखें। यदि संख्या 12 चार्ट में चार बार दिखाई दे रही है तो संख्या 12 की चार चिट्स बनाएं। क्योंकि संख्या 11 चार्ट में दिखाई नहीं देगी, इसलिए संख्या 11 की एक भी चिट नहीं बनेगी, यानी जो संख्या चार्ट में नहीं है उसकी चिट भी नहीं बनेगी। कागज के प्रत्येक टुकड़े को मोड़ें और चिट्स का एक सेट डील बैग में और दूसरा बिंगो बैग में रखें। खेल की शुरुआत ऐसे करें। प्रत्येक खिलाड़ी बिना देखे डील बैग से 10 चिट ले ले। एक भरा हुआ गुणा चार्ट खिलाड़ियों के सामने रखे। एक खिलाड़ी बिंगो बैग से एक चिट निकाले और उस पर लिखी संख्या पढ़े। अब वह अन्य सभी खिलाड़ियों से पूछे कि क्या उनकी किसी चिट पर वह संख्या लिखी है। अब जिसके पास वह संख्या है वह उस संख्या की चिट गुणा चार्ट पर उस संख्या के स्थान पर रख देगा। आप देखेंगे कि ज्यादातर समय चार्ट पर चिट रखने की जगह एक से अधिक होती हैं। इस तरह एक खिलाड़ी बिंगो बैग से चिट उठाकर सभी को बताएगा और हर खिलाड़ी संख्या के हिसाब से गुणा चार्ट में उस संख्या को रखता जाएगा। इस तरह खेल चलता रहेगा। जिस समय किसी खिलाड़ी की सभी चिट्स खत्म हो जाएंगी, उसी समय वह जोर से बोलेगा या बोलेगी बिंगो, और वह खिलाड़ी जीत जाएगा या जीत जाएगी। जब आप इस खेल को कई बार खेल चुके होंगे तब आपके लिए अगली चुनौती यह होगी कि क्या आप एक खाली गुणा चार्ट के साथ यह खेल खेल सकते हैं।
इसमें अंतर सिर्फ़ ये होगा कि गुणा चार्ट पर संख्या को ढूँढने की बजाय आपको खाली गुणा चार्ट पर चिट रखने के लिए सही जगह के बारे में भी सोचना होगा।